Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। सबसे बड़ी समस्या केवाईसी को लेके है सभी पाइनियर्स को, और अभी इस चीज़ का 100% सोल्यूशन आपको इस वाली वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। और फाइनली pi network ने अपने एटीएम कार्ड्स को रिलीज़ कर दिया है बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर, जहाँ पे ईजिली आप इसको यूज़ कर सकते हो और pi की पेमेंट से आप अभी ज्वेलरीज को बाय कर सकते हो और भी बहुत सारे एज अ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है या नॉर्मल जो प्रोडक्ट्स है वो भी इजीली खरीद सकते हो। सारे के सारे प्रूफ मैं आज की इस वाली वीडियो के अंदर आप सभी को दिखाने जा रहा हूं। और उसके साथ अभी के टाइम में बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर, इंडिया के अंदर, यूएसए के अंदर, नाइजीरिया के अंदर, फिलीपींस के अंदर बहुत ही तेज़ी से एज अ pi के प्रमोशन और इवेंट स्टार्ट हो चुके हैं, जहां पे लाखों की भीड़ आ चुकी है, जैसा मैं आप सभी को आज के वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं। वेब थ्री को लेके इंपॉर्टेंट अपडेट है, मेटावर्स को लेके अपडेट है, और उसके साथ आप सभी को पता लगेगा कि एक्चुअली pi network का ओपन मेननेट आप सभी को कब देखने को मिलेगा। सो दोस्तों सारी चीज़ें आप जानने वाले हो आज के इस वाले वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि kyc verification को लेके है। यहाँ पे मैं आप सभी को बता रहा हूँ जो लोग नए अप्लाई करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, और मैं आप सभी की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने वाला हूँ जो बहुत सारे लोगों को आ रही है। सबसे पहले आप सभी को pi ब्राउजर ऐप डाउनलोड करना है, उसके बाद pi ऐप के अंदर एंटर करना है, फिर आपको मैनेट का एक सेक्शन देखने को मिलेगा, उस पर आप क्लिक करोगे, देन सिंपली आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एज अ KYC अप्लाई करने के लिए। और ये दो टाइप के यूजर्स के लिए दोनों जगह देखा जा रहा है, मतलब कि जो एंड्रॉयड यूज़र है वो गूगल प्ले स्टोर पे सिंपली सर्च कर सकते हैं इसको, और जो आईफोन यूजर्स है वो एप्पल ऐप स्टोर पे इसको सर्च करके एज अ एप्लीकेशन को पा सकते हैं। ठीक है, देन आपको ये फिल करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब आप एप्लीकेशन को ऑन करके जब फिल करने बैठो तो उस टाइम पे सारा जो फॉर्म है आपको कैपिटल में भरना है, आपका फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी और उसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट फेसबुक अकाउंट ये भी रखा गया है। बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे पास फेसबुक अकाउंट नहीं है, बट आपको वो ओपन करना पड़ेगा क्योंकि कहीं ना कहीं आप एक डिजिटली फॉर्म में जुड़ रहे हो। तो यहाँ पे जो इनकी नेसेसरी चीज़ें हैं वो आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी, और उसके साथ वो जो डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं देन सिंपली आपको उसको अपलोड करना होगा, और आपका कुछ ही घंटों के अंदर केवाईसी वेरीफाइड हो जाएगा अगर आपकी सारी डिटेल्स सही होंगी। और डिटेल गलत होंगी तो उस सिचुएशन में क्या करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ फुल डिटेल में। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि pi हैकथॉन को लेके बताया जा रहा है कि ये किस हिसाब से हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। The Pi Network Hackathon is a very meaningful and challenging event which provides an opportunity for developers and innovators to showcase their skills and ideas and inject new vitality and innovative power into the Pi network ecosystem. यहाँ पे बात की जा रही है हर एक कंट्री के डेवलपर्स के बारे में जो कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी करना चाहते हैं और वहाँ पे इनकी जो भी एप्लीकेशन होगी, जो भी वेबसाइट ये क्रिएट करेंगे, अच्छी सी वेबसाइट जिससे कि आपका भी फ़ायदा हो, तो इससे हर जगह फ़ायदा होगा। एक तो पाइनियर्स को भी बेनिफिट होगा, उसके साथ pi के जो फाउंडर हैं उनको बेनिफिट होगा और जो डेवलपर्स हैं उनको भी एक अच्छा अमाउंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड गाइस अब हम बात करते हैं इंटरनेशनल अपडेट्स के बारे में, जो कि आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने वाले हो और आप सभी को पता लगेगा कि आज की वीडियो के अंदर कि pi की कितने ज़्यादा वैल्यू अभी बढ़ चुकी है। सबसे पहले अपडेट में आप यहाँ पे देखो किस तरीके से pi के मर्चेंट को स्टार्ट कर दिया गया है और एक शॉप नहीं है, बहुत सारी शॉप लाइन से स्टार्ट हो चुकी हैं और उसके साथ जहाँ पर भी ये शॉप स्टार्ट है वहाँ पे बड़े-बड़े pi के बैनर्स भी देखने को मिलते हैं और प्रॉपर जो पेमेंट है pi के कॉइन में एक्सेप्ट की जा रही है। ठीक है, वीडियो फुटेज आप सभी के सामने है। और यहाँ पे आप सेकंड फुटेज के अंदर देखें जो कि चाइना की तरफ से आ चुकी है, इन्होंने अपना एक कोऑपरेटिव ऑफिस खोला है जहाँ पे pi को माइन करते हुए यहाँ पे प्रमोशन करते हुए दिखा रहे हैं और जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उन सभी चीज़ों को ये एक्सेप्ट करते हैं और इनका प्रमोशन करते हैं। तो ये भी बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग है। अब मैं आप सभी को दिखाता हूँ कुछ पेमेंट प्रूफ। यहाँ पे आप देखो कुछ अमाउंट की पेमेंट की गई है और उसके थ्रू ये वाइन को परचेज किया गया है। और आप सभी को मैं और चीज़ें दिखाता हूँ। यहाँ पे बेसिकली आज देखो 16 तारीख है और आज के दिन ही यहाँ पे इवेंट हुआ है, प्रॉपर यहाँ पे डेट भी लिखी गई है 16/4/2023 करके है, वियतनाम का है। और इसके अंदर आप पब्लिक देखो कितने ज़्यादा लोग आ चुके हैं और उसके साथ साथ यहाँ पे बार्टर सिस्टम भी स्टार्ट है, मतलब जिसको एज अ pi के कॉइन्स को एज अ सेंड आउट करना है या कुछ परचेज करना है तो सिंपली यहाँ पे आप कर सकते हो। जो आपको प्रोडक्ट चाहिए उसके हिसाब से यहाँ पे आप सभी को वैल्यूएशन भी देखने को मिलेगा। और अब ये बहुत तेज़ी से स्टार्ट हो चुका है और इस वाली फुटेज को देख के आपको अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसके अंदर लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है कितने सारे लोगों को ऑर्गेनाइज करना। और यहाँ पे जहाँ जहाँ पे ये इवेंट्स हो रहे हैं वहाँ पे प्रॉपरली फूड सर्विसेज भी हमें देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं एज अ pi network के प्राइस के बारे में कि अभी pi network का प्राइस क्या चल रहा है। तो अभी के टाइम में आप सभी को पता है यहाँ पे देखो 50 pi के हिसाब से पेमेंट की गई है और इनको रिसीव हुआ है 300 यूएसडीटी, ठीक है। और ये कोई इंडियन अकाउंट है। तो यहाँ पे आपने देखा 50 pi का 300 डॉलर यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि इंडियन करेंसी में तेईस चौबीस हज़ार रुपये होते हैं। और ऐसा एक जगह पे नहीं है, अलग-अलग जगह पे इससे ज़्यादा भी है, इससे कम भी है। सारी चीज़ें डिपेंड करती है बायर एंड सेलर पे। और उसके साथ इस वाले इवेंट की आप फुटेज देखो कितने ज़्यादा लोग यहाँ पे इकट्ठा हो चुके हैं और सभी लोग pi network का प्रमोशन कर रहे हैं। यहाँ पे आप एक चीज़ माइंड में बिठाओ कि इतने सारे लोगों को एक जगह पे बुलाना तो एज अ इलॉजिकल चीज़ तो होगी नहीं, और उसके साथ यहाँ पे इतने सारे लोगों को बुलाना मतलब कि अच्छा खासा अरेंजमेंट करना होता है, सारी चीज़ों को मैनेज करनी होती है, और उसके साथ इतने ज़्यादा लोग अलग-अलग कंट्री के क्रेज़ी हो चुके हैं pi network को लेके, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि pi network कितना आगे जाने वाला है फ्यूचर के अंदर। और उसके साथ और भी आप सभी को मैं फुटेज दिखाता हूं, जैसा कि आप सभी के स्क्रीन पे है, फिलीपींस का है, चाइना का है, मलेशिया का है, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ है जो आप सभी को यहाँ पे देखने को मिलती रहती है। दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हो pi network के एटीएम कार्ड को भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर रिलीज़ कर दिया गया है और उसके साथ ऑफिशियल इसकी ट्रांजैक्शंस आप सभी को देखने को मिलती है। और उसके साथ ये धीरे-धीरे करके जो ई कार्ड है इसने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया है ट्रांजैक्शंस को लेके, जो कि 3 मिलियन के आसपास है। तो आप एक चीज़ समझ सकते हो कि pi network का ऑफिशियली ओपन मैनेज भी नहीं है, फिर भी इसकी जो ट्रांजैक्शन का रेट है कितना हाई हो चुका है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हो किस तरीके से वीकेंड पे हर जगह as a officially Pi network के प्रमोशंस हो रहे हैं और ये जो फुटेज है आप सभी के सामने लाइव प्रूफ है। अब मैं आप सभी को दिखाने जा रहा हूँ दूसरी फुटेज जो कि एज अ pi की वैल्यू से, pi के कॉइन से आप ज्वेलरी के अंदर कोई भी ज्वेलरीज को खरीद सकते हो और ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि कौन इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा है। तो इस वाली फुटेज के अंदर आप लाइव देख सकते हो किस तरीके से कोलैबोरेशंस हो रहे हैं अलग-अलग ज्वेलरी स्टोर के साथ pi network के, और ये बहुत ही सक्सेसफुली परफॉर्म भी कर रहा है, जो कि कोई छोटी-मोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी ए टू जेड जितनी भी चीज़ें हैं मार्केट के अंदर आप सभी को हर एक चीज़ के साथ pi network की एक्सचेंजेस या pi network की पेमेंट हर जगह देखने को मिलती है। मैं मानता हूं कि पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में उतनी ग्रोथ नहीं है, उतनी ग्रोथ का मतलब ये है कि हर स्टोर पे आपको देखने को नहीं मिलता, बट आपको मैक्सिमम स्टोर पे इसकी पेमेंट्स देखने को मिलती है। और ये एक बहुत बड़ी बात तब बन जाती है क्योंकि अभी ऑफिशियली इसको लॉन्च भी नहीं किया गया। तो आप समझ सकते हो कि pi network की पावर क्या होने वाली है और अभी भी आप इस वाली फुटेज के अंदर भी देख सकते हो। और ऐसी एक फुटेज नहीं है, बहुत सारी फुटेज है जो मैं आप सभी के स्क्रीन के सामने शेयर कर रहा हूँ। बहुत सारी अलग-अलग कंट्री के जितने भी पायनियर्स हैं इस चीज़ को ईजिली सपोर्ट कर रहे हैं। गाइस अब हम बात करते हैं आप सभी की केवाईसी प्रॉब्लम से लेके कि अभी आप सभी को किस तरीके से केवाईसी को जल्द से जल्द कंप्लीट करना है। सबसे पहले जिसके पास नोटिफिकेशन आ चुका है वो सिंपली केवाईसी के लिए अप्लाई करें और वहाँ पे प्रॉपर तरीके से आप अपने फॉर्म को भरें। और यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट इन्होंने मांगे हैं आपके फ़ोटो आईडी के साथ जो कि वैलिड होने चाहिए, जिसमें कि पहला है ड्राइविंग लाइसेंस, दूसरा है इंटरनेशनल पासपोर्ट और तीसरा है नेशनल आईडी कार्ड।
जिसे हम पैन कार्ड भी बोलते हैं। तो आप सभी के पास तीनों में से जो भी है उसको आपको वहाँ पे अपलोड करना है और उसके साथ जो टोटल आपका नेम होगा, फुल नेम होगा, वही सेम नेम आपके पाई अकाउंट पे मैच होना चाहिए। देन आप उसको अप्लाई करना और जौन सी कंट्री के अंदर आप रहते हो और उसी कंट्री का वो डॉक्यूमेंट भी होना चाहिए। देन आप उसको ईजिली अप्लाई करोगे एंड देन सबमिट कर दोगे। जो आपकी फ़ोटो है, जब भी आप फ़ोटो वहाँ पे अपलोड करोगे तो अच्छे से अपलोड करना। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारा फ्रंट कैमरा उतना अच्छा नहीं है या हमारे कैमरे से उतनी प्रॉपर फ़ोटो नहीं आ पा रही, बट गाइस ये सारे इश्यूज pi network नहीं देखेगा, क्योंकि वहाँ पे एक सिस्टम बैठा है। सिस्टम का मतलब ये है कि वो अगर एलिजिबल फ़ोटो होगी, वैलिड फ़ोटो होगी, देन ही वो अप्रूव्ड करेगा। अगर उसके अंदर कुछ भी उसको कंप्लीटेड नहीं लगेगा तो वहाँ पे आपका अकाउंट एज अ रिजेक्ट कर देगा या लॉन्ग टाइम के लिए रोक देगा, ठीक है। और जिसके साथ एज अ रिजेक्ट कर देगा और आपने अच्छे से अपलोड कर रखा है फिर भी रिजेक्ट किया है, तो यहाँ पे आप सभी को एज अ ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसबमिट का, जो कि पाई की कोर टीम है ऑफिशियली आप सभी को देगी, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पे बताया जा रहा है the documents have been submitted for Pi Network. The next step for the pioneers is wait for approval of their account. The approval process can be take up few days. यहाँ पे साफ बताया जा रहा है जैसे ही आप केवाईसी को सबमिट करोगे, अप्रूवल के लिए थोड़े दिन का आपको वेट करना है। And depending on the number of document submitted and the complexity of the verification process, basically आपका जो डॉक्यूमेंट जो आपने अपलोड किया है वो लेटेस्ट डॉक्यूमेंट है, वैलिड डॉक्यूमेंट है, अभी का डॉक्यूमेंट है, सब कुछ वो चेक करेगा। उसके बाद वो तुरंत एज अ वेरीफाई कर देगा अगर सब कुछ ठीक रहता है। उसको कोई भी प्रॉब्लम दिखती है देन वहाँ पे आप सभी के अकाउंट के अंदर एज अ रिव्यू लग जाएगा, जहाँ पे आपके अकाउंट को प्रॉपर तरीके से चेक किया जाएगा हर एक एंगल से। तो इस वजह से यहाँ पे आप सभी को टाइम ज़्यादा देखने को मिलता है। और यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि आप सभी को बार-बार एज अ अपडेट नहीं करना, जैसे कि आपने एक बार फॉर्म फिल कर दिया है देन वापस उसको बार-बार फॉर्म को फिल नहीं करना। उस सिचुएशन में आप सभी का जो अकाउंट है स्कैम में काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी, आप सभी की जो केवाईसी है बहुत ही अच्छे लेवल पे कंप्लीट की जा रही है। और मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि आप जब भी एज अ डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करो तो अच्छी फॉर्मेट में अपलोड करो, जो वो मांगता है पिक्चर क्वालिटी आप अपने हिसाब से ही सोचो कि बहुत अच्छी होनी चाहिए कि सिस्टम एक्सेप्ट कर ले, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कर रहे हैं कि फ़ोटो अच्छी अपलोड नहीं कर रहे, जैसी हो रही है वैसी अपलोड कर दे रहे हैं। आपको ना क्या करना है, जब फोटो अपलोड करो तो एक वाइट पेपर ले लो, उसके ऊपर आपको डॉक्यूमेंट को रखना है, देन आपको फोटो क्लिक करनी है और उसको अच्छे से एडिट करनी है, फिर जाके अपलोड करनी है। क्योंकि सिस्टम क्या होता है मोस्ट ऑफ द टाइम आपके डॉक्यूमेंट को इसी चक्कर में रिजेक्ट कर देता है या पेंडिंग में रख देता है। तो प्लीज़ इस चीज़ को आप ध्यान से समझें और करें।
कि आप सभी को pi network का ऑफिशियल लॉन्चिंग कब देखने को मिलेगी और अलग अलग एक्सचेंजेस पे कब कब देखने को मिलेगा, एक्यूरेट डेट क्या है। तो अभी मैं आप सभी को बता दूं, pi network को दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंटली कंप्लीट करनी है। पहली है केवाईसी और दूसरी है यूटिलिटीज़ को लेके। और आप सभी को 28 जून को देखने को मिल सकता है pi network का ऑफिशियल मैनेट लॉन्चिंग। इससे पहले हमने बहुत ज़्यादा नेट पे देखा था, सोशल मीडिया में देखा था और अलग अलग वेबसाइट ने कवर किया था कि 14 मार्च को हमें देखने को मिलेगा ऑफिशियल pi network का ओपन मैनेट, बट ऐसा नहीं हुआ था। और उस दिन मैंने वीडियो भी बनाई थी और आप सभी को उससे कुछ दिनों पहले भी कंफर्म किया था कि 70 टू 80 परसेंट चांसेस है कि 14 मार्च को देखने को मिलेगा, और वैसा ही हुआ था क्योंकि आप सभी को पता है वहाँ पे वो कुछ और करेगा अपडेट, पर ऑफिशियली pi network को ओपन मैनेज नहीं कर सकता। सबसे बड़ी रीज़न ये था कि केवाईसी किसी की कंप्लीट नहीं थी और उसके बाद जो भी यूटिलिटीज़ थी उसके जो अवार्ड्स थे, जो भी विनर्स थे, उनके नेम भी रिलीज़ नहीं हुए थे, जो कि अब हो चुके हैं नेम रिलीज़। यूटिलिटीज़ को लेके अच्छे से प्रॉपर काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। और बात की जाए केवाईसी के बारे में तो 15 मार्च को इन्होंने केवाईसी का अपडेट दिया था और उसके साथ अपनी ऑफिशियल वेबसाइट को इन्होंने चेंज किया था और भी दो तीन चीज़ें इन्होंने चेंजेस की थी। तो उस दिन इन्होंने ये किया था और आप सभी को pi वन के दिन मतलब कि 14 मार्च को ये सब चीज़ें देखने को मिली थी। अब आने वाला है पाई डे टू और उस दिन आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि pi network ने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें फिनिश कर ली है। अब बस केवाईसी ही कैसे ना कैसे करके कंप्लीट होगी और यहाँ पे एआई technology Pi network on करने वाला है, जिसके बाद 15 लाख से 20 लाख के जो केवाईसी के पाइनियर्स हैं डेली बेसिस पे कंप्लीट होंगे कंट्री वाइज। तो ये एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड यहाँ पे बनने जाएगा और उसके साथ आपकी चुटकियों के अंदर केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी, जैसे कि अदर क्रिप्टो करेंसीज के अंदर आप देखते हो एक से दो दिन के अंदर वहाँ भी कंप्लीट हो जाती है, बट इसके पास ज़्यादा यूज़र बेस हो चुका है और उसके साथ स्कैम अकाउंट्स भी बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, लोगों ने एज अ स्कैमर्स ने फिल कर दिए हैं। तो इस वजह से कॉम्प्लेक्सिटी होती है कि कौन सा रियल है कौन सा फेक है। बट आपको इस चीज़ की भी कोई भी टेंशन नहीं लेनी, आपको जून का वेट करना है। जून के महीने में आप सभी को देखने को मिलेगा ऑफिशियली pi network का ओपन मैनेट और उसके बाद आप सभी को बहुत सारे जो पॉपुलर एक्सचेंजेस हैं उन सभी जगह पे आप इजीली pi network के साथ ट्रेडिंग को स्टार्ट कर सकते हो। और अभी भी आप कहीं ना कहीं से पाई चैन मॉल से कोई प्रोडक्ट को बुक कर सकते हो या नॉर्मल पेमेंट कर सकते हो। ये सब चीज़ें अभी आपके पास ऑप्शन है। बट मैं आप सभी से यही कहना चाहता हूँ, अभी आप एक भी कॉइन को ऐसे ही वेस्ट मत करो क्योंकि इसका वैल्यूएशन आपको फ्यूचर में भारी पड़ सकता है। फॉर एग्जाम्पल जिसके पास जितने ज़्यादा कॉइन्स होंगे उसको बहुत वैल्यूएशन मिलने वाला है। बिटकॉइन के साथ भी यही हुआ था, दस हज़ार के आसपास एक बंदे ने सिर्फ और सिर्फ पिज़्ज़ा खाया था और आज की डेट में देख लो दस हज़ार बिटकॉइन मतलब कि यार अरबों करोड़ों का अमाउंट होता है। जिसके पास चार से पाँच ही बिटकॉइन है वो ही कितना बड़ा अमीर इंसान है आज की डेट में। तो ये सारी कैलकुलेशन आपको भी देख के चलनी है। तो यही था आज की वीडियो के अंदर, आई होप आपको पसंद आया होगा।
अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।